So hello guys, it's me Ayush और मैं तुम सभी का वेलकम करता हूँ चैनल के एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। आज से हम लोग चालू करने जा रहे हैं Vikings के सीजन सेकंड को और आज की वीडियो में हम लोग Vikings के सीजन सेकंड के एपिसोड फर्स्ट का एक्सप्लेनेशन करेंगे। ऐसे तो मेरे पास बकवास करने के लिए बहुत सारी रहती है, पर आज मैं बकवास करूंगा नहीं बिकॉज मुझे जल्दी से वीडियो कंप्लीट करना है। So now without wasting any more time let's get on to the explanation. So पिछले सीजन में हमने देखा था कि किंग हॉरिक ने जार्ल बॉर्ग के साथ जमीन का बंटवारा करने से मना कर दिया था, जिसकी वजह से अब इन लोगों के बीच में जमीन के लिए फाइट होने वाली है। एपिसोड के शुरुआत में हमें एक बैटलफील्ड दिखाई जाती है जहां रैगनार किंग हॉरिक के साथ मिलके जार्ल बॉर्ग के अगेंस्ट बैटल की तैयारी कर रहा होता है। किंग हॉरिक रैगनार से पूछते हैं कि तुम्हारा भाई रोलो अभी तक यहाँ क्यों नहीं आया, क्योंकि देर हो चुकी है, कहीं वो हम लोगों को धोखा तो नहीं दे देगा, कहीं वो जार्ल बॉर्ग के साथ मिलके हमारे अगेंस्ट तो लड़ाई नहीं करेगा। जिस पे रैगनार बोलता है कि आखिर मेरा भाई रोलो मुझे धोखा देगा ही क्यों, उसके पास रीजन ही क्या है मुझे धोखा देने का। जिसके बाद फ्लॉकी रैगनार के पास आके उससे बोलता है कि लोगों को रीजन नहीं चाहिए होता, कारण नहीं चाहिए होता किसी को धोखा देने के लिए। फ्लॉकी की बातें सुन के रैगनार भी थोड़ी देर के लिए सोच में पड़ जाता है। फिर कुछ समय बाद जार्ल बॉर्ग की पूरी सेना आ जाती है जिसमें रोलो भी होता है। रोलो को जार्ल बॉर्ग की साइड देख के रैगनार का दिल टूट जाता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर जार्ल बॉर्ग की तरफ जाता है, जो कि रोलो से पूछता है कि क्या तुम्हें पछतावा तो नहीं हो रहा है मेरे साथ और खुद के भाई के अगेंस्ट लड़ने में। जिसका रोलो जवाब देता है कि अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। और जार्ल बॉर्ग बोलता है कि तो फिर ठीक है। इसके बाद रैगनार की आर्मी का वही एक आंख वाला बंदा रोलो को समझाने के लिए आता है। वो रोलो से बोलता है कि हमने काफ़ी सारी जंगें साथ लड़ी हैं, हम भाइयों की तरह हैं और तुम्हारा असली भाई बाहर है जिसके अगेंस्ट अब तुम लड़ाई करने जा रहे हो, क्या तुम सच्ची में ये करना चाहते हो? जिस पे रोलो कोई जवाब नहीं देता। फिर वो एक आंख वाला बंदा कहता है कि आखिर मैं रैगनार को जाके क्या जवाब दूं, जिस पे रोलो बोलता है कि रैगनार को उसका जवाब खून से मिल जाएगा, यानी कि रोलो यहाँ पे वापस आने से मना कर देता है। इसके बाद किंग हॉरिक की आर्मी और जार्ल बॉर्ग की आर्मी बैटलफील्ड में आमने सामने आ जाती है। रोलो को अपने खिलाफ देख के रैगनार को बहुत ज्यादा गुस्सा और बहुत ज्यादा दुख महसूस हो रहा होता है। अब दोनों तरफ के सारे Vikings बैटल के लिए रेडी हो जाते हैं। फिर बैटल का हॉर्न बज जाता है और दोनों तरफ के सारे Vikings कुल्हाड़ियां, तलवारें, भाले, ढाले ये सब लेके एक दूसरे के ऊपर जानवरों की तरह टूट पड़ते हैं। और यार बोलना पड़ेगा कि सीजन के स्टार्टिंग में ही इन लोगों ने इतनी अच्छी फाइट दिखा दी। फाइट में सब लोग एक दूसरे को मार रहे होते हैं, काट रहे होते हैं, एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए होते हैं। रैगनार एक एक करके अपने सारे अपोनेंट्स को मार रहा होता है और रोलो भी मौत का तांडव दिखा रहा होता है। फ्लॉकी रोलो की इन सारी हरकतों को देख के रोलो से लड़ने जाता है, लेकिन रोलो जार्ल बॉर्ग के साथ मिल के फ्लॉकी को बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड कर देता है। फ्लॉकी की इस हालत को देख के वही एक आंख वाला बंदा फ्लॉकी की मदद करने और रोलो से लड़ने आता है, लेकिन रोलो उसके पेट में भाला डाल के उसकी जान ले लेता है। रोलो का इतना भयंकर रूप देख के फिर रैगनार उसे रोकने जाता है और रोलो अपने भाई को सामने देख के उसके ऊपर हमला नहीं कर पाता और अपने आप को सरेंडर कर देता है, जिसे देख के जाल बॉर्ग भी फाइट को स्टॉप कर देते हैं। इसके बाद बैटल खत्म हो जाती है। फिर किंग हॉरिक जाल बॉर्ग के साथ समझौता करने के लिए मान जाते हैं और बोलते हैं कि वो इस लैंड का one third of the profit Jarl Borg को देंगे, पर जाल बॉर्ग को ये समझौता अच्छा नहीं लगता तो वो इसे रिजेक्ट कर देता है। जिसके बाद ये लोग लड़ाई को कंटिन्यू रखने का फैसला लेते हैं, पर रैगनार बोलता है कि यार आखिर कब तक, आखिर कब तक एक छोटे से जमीन के टुकड़े के लिए हम लोग एक दूसरे से लड़ते रहेंगे। हमें वेस्ट जाना चाहिए जहां पता नहीं कितनी सारी जमीन और दौलत पड़ी है, हमें वहां जाके उन सब जगहों को कॉन्कर करना चाहिए। जिसे सुनने के बाद जाल बॉर्ग किंग हॉरिक के समझौते को एक्सेप्ट कर लेता है और फिर ये लोग डिसाइड करते हैं कि ये लोग मिल के टू द वेस्ट जाएंगे, वहां की लैंड्स को कॉन्कर करेंगे। इसके बाद रैगनार रोलो के पास आता है, जिसे कि बंदी बना लिया गया है क्योंकि ऑब्वियसली उसने अपने किंग रैगनार को बिट्रे किया, उसके अगेंस्ट लड़ा, जिसकी वजह से रोलो को जल्द ही सज़ा भी दी जाएगी। रोलो के पास आके रैगनार रोलो को बताता है कि तुम्हें इस बात से फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, पर तब भी मैं तुम्हें बता दे रहा हूँ कि तुम्हारी भतीजी यानी कि मेरी बेटी गीडा मर चुकी। इसके बाद रैगनार, रोलो, फ्लॉकी और उनके बाकी सारे साथी Vikings वापस कैटागेट आ जाते हैं, जहाँ पे सब लोग रोलो को as a traitor, as a धोखेबाज ट्रीट कर रहे होते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है, हम देखते हैं सब लोग खाना खा रहे होते हैं, जहाँ रैगनार लगार्था को बता रहा होता है कि बैटल में क्या क्या हुआ, कितने लोग मारे गए, वो एक आंख वाला बंदा मर गया, फ्लॉकी बहुत ज़्यादा इंजर्ड है। जिसके बाद लगार्था रैगनार से जंग में हिस्सा लेने की वजह पूछती है, जिसपे रैगनार जवाब देता है कि आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि आपको करनी ही पड़ती है। साथ ही साथ रैगनार यहाँ पे रोलो को भी जिम्मेदार ठहराता है कि अगर वो जाल बॉर्ग के साइड से ना लड़ता तो ये सब कभी होता ही ना। इसके बाद लगार्था रैगनार से एशलॉक के बारे में पूछती है। एशलॉक का नाम सुन के रैगनार को काफ़ी गुस्सा आ जाता है, पर लगार्था के बार बार इंसिस्ट करने के बाद रैगनार लगार्था को बताता है कि एशलॉक गोटालैंड की एक प्रिंसेस है जो कि बहुत खूबसूरत है, जिसकी वजह से मैंने बस एक बार उसके साथ सेक्स किया था, पर चिंता मत करो, मैं उससे प्यार नहीं करता हूँ, प्यार मैं बस तुमसे ही करता हूँ। लगार्था फिर रैगनार से बोलती है कि ऐसी मिस्टेक दोबारा से नहीं होनी चाहिए। रैगनार भी एक्सेप्ट कर लेता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है, जाता है सुबह की तरफ, जहाँ पे बियॉर्न अपने फादर रैगनार से पूछ रहा होता है कि आप रोलो का क्या करोगे, जिस पे रैगनार उसे बताता है कि रोलो मेरा भाई है, जिसकी वजह से मैं उसे जज नहीं कर सकता। उसे जज करने के लिए एक पूरी असेंबली बुलाई जाएगी जिसमें कानून के जानकार होंगे, जो कि कानून के पवित्र पत्थर पर खड़े होके फैसला लेंगे कि रोलो को जिंदा रहना चाहिए या मार देना चाहिए। इसके बाद रैगनार बियॉर्न को एक सोने का सिक्का दिखाता है जिसमें किंग एला की तस्वीर बनी हुई होती है और बताता है बियॉर्न को कि ये सिक्का काफी कीमती है। बियॉर्न उस सिक्के को ले लेता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि कानून के रखवाले उस पवित्र पत्थर पर खड़े होकर रोलो की सुनवाई कर रहे होते हैं। वहां कानून का रखवाला बोलता है कि हम सब जानते हैं कि रोलो ने एक बहुत ही बड़ा पाप किया है, इसने अपने भाई, अपने किंग को धोखा दिया है, जिसके लिए इसे मौत की सजा मिलनी चाहिए। पर अगर भगवान इसे मारना चाहते तो ये बैटल के अंदर ही मर जाता, पर भगवान ने इसे नहीं मारा, भगवान ने इसे जिंदा छोड़ा हुआ है। और हम कौन होते हैं भगवान के फैसले को बदलने वाले। और ये बोल के वो कानून का रखवाला रोलो को आज़ाद कर देता है। और फिर हमें मालूम पड़ता है कि इस कानून के जानकार को एक्चुअल में बियॉर्न ने वही सोने का सिक्का दिया है, यानी कि बियॉर्न ने इस कानून के रखवाले को घूस देकर अपने रोलो को बचाया। सब लोग रैगनार से बोलते हैं कि रोलो ने आपको धोखा दिया है, आपको रोलो को मरवा देना चाहिए, पर रैगनार बोलता है कि नहीं, मैं लॉ के ऊपर नहीं हूँ। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि रोलो रैगनार से मिलने आता है, जहां रोलो रैगनार के सामने कन्फेस करता है कि मैं तुम्हारी शैडो से बाहर निकल के अपना कुछ करना चाहता था, पर जब मैं तुम्हारी शैडो से बाहर निकला तब मुझे मालूम पड़ा कि मैं कुछ हुई नहीं। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर शाम की तरफ जाता है, जहाँ पर रोलो अपने सामान को पैक कर रहा होता है। तभी वहां पे सीगी आती है जो कि उससे पूछती है कि तुम ये क्या कर रहे हो, तो रोलो बताता है कि यहाँ के सारे लोग मुझसे नफरत करते हैं, जो कि सही भी है क्योंकि मैंने अपने भाई, अपने राजा रैगनार को धोखा दिया है। इससे तो अच्छा होता कि मुझे मौत की सजा दे ही दी जाती। पर सीगी उसे समझाती है कि यार भगवान ने तुम्हें दूसरा मौका दिया है, तुम्हें उनके फैसले की कदर करनी चाहिए और खुद को एक दूसरा चांस देना चाहिए। सीन शिफ्ट होकर रैगनार की तरफ जाता है, जो कि शाम को अकेले बैठ के अपनी बेटी गीडा को याद कर रहा होता है कि कैसे वो उसके आखिरी समय में उसके साथ नहीं था। सब लोग अपने बेटों से ज़्यादा प्यार करते हैं, पर वो अपनी बेटी से ज़्यादा प्यार करता था। यहाँ पे रैगनार बहुत ज़्यादा दुख जता रहा होता है, साथ ही साथ वो थोड़ा बहुत खुश भी होता है कि अब उसकी बेटी फाइनली गॉड्स के साथ है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर नेक्स्ट डे मॉर्निंग की तरफ जाता है, जहाँ पे बियॉर्न रैगनार के पास आके उसे जगाता है और बोलता है कि देखो कोई आ रहा है, और ये और कोई नहीं बल्कि एशलॉग होती है, जो कि हमें पिछले सीजन में ही मालूम चल गया था कि प्रेग्नेंट है। एशलॉग को कैटागेट में आते देख रैगनार के होश उड़ जाते हैं और लगार्था को जैसे ही एशलॉग के आने की खबर मिलती है तो, तो उसके पैरों से जमीन ही खिसक जाती है। रैगनार लगार्था को बताता है कि यार मुझे नहीं मालूम था कि ये यहाँ आ जाएगी, ना ही मैंने इसे यहाँ पे बुलाया है। इसके बाद लगार्था एक प्रॉपर रानी का रोल निभाते हुए अच्छी तरीके से एशलॉग का कैटागेट में वेलकम करती है। एशलॉग के कैटागेट में आने की वजह से लगार्था को बहुत ही बुरा लग रहा होता है, जेलेसी फील हो रही होती है और साथ ही साथ वो ह्यूमिलिएटेड भी फील कर रही होती है, क्योंकि एशलॉग एक काफी बड़े परिवार से होती है। उसकी मदर शील्ड मेडन ब्रूनहिल्ड होती है और उसके फादर एक सिगर्ड होते हैं, जिन्हें कहा जाता है कि जिन्होंने ड्रैगन को मारा है। पर अपनी लगार्था सिर्फ एक नॉर्मल किसान की बेटी होती है, जिसकी वजह से उसे इंफीरियर फील हो रहा होता है। ये सब देख के बियॉन्ड रैगनार से एशलॉक को कैटागेट से बाहर निकालने की गुजारिश करता है, बोलता है कि आपको एशलॉक को कैटागेट से बाहर निकाल देना चाहिए, ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रही है। पर रैगनार जवाब देता है कि नहीं, वो ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि एशलॉक उसका चाइल्ड कैरी कर रही है और उसे एशलॉक का ध्यान देना ही पड़ेगा, मतलब कि उसे एशलॉक की केयर करनी ही पड़ेगी। इसके बाद शाम के वक्त दावत रखी जाती है जिसे फ्लॉकी भी अटेंड करता है और अब वो थोड़ा थोड़ा सही हो रहा है। इस पार्टी में एशलॉक भी आती है जो कि पहले तो अपनी नौकरानियों की मदद से कुछ लजीज खाने बनवा के लाई होती है। इसके बाद जब वो लोग खाना खा रहे होते हैं तब रैगनार लगार्था से बोलता है कि मैंने सुना है कि इस देश में काफी जगहों पर एक आदमी मल्टीपल वुमेन्स रखता है। एशलॉक भी रैगनार की बात का सपोर्ट करती है कि हाँ, मैंने भी सुना है कि ये काफी कॉमन है कि एक आदमी मल्टीपल वुमेन्स रखे। लगार्था बोलती है तो क्या तुम भी मल्टीपल वुमेन्स रखना चाहते हो, जिसका रैगनार जवाब देता है कि अगर मैं रखना चाहता तो तुम क्या बोलती। और इसकी वजह से लगार्था और ज़्यादा ह्यूमिलिएटेड फील करना चालू कर देती है। इसके बाद रात में रैगनार लगार्था को समझाने की कोशिश करता है कि यार एशलॉक के पेट में मेरा बच्चा है, मैं उसे अबैंडन नहीं कर सकता, मुझे उसकी केयर करनी ही होगी। इसके बाद लगार्था डिसाइड करती है कि वो रैगनार को छोड़ के चली जाएगी। फिर लगार्था अगले दिन अपने सारे सामान पैक करके वहां से जाने लगती है। बियॉन्ड यहीं कैटागेट में रैगनार के साथ रुकने का डिसाइड करता है। इसके बाद रैगनार वहां आता है। बियॉन्ड रैगनार को बताता है कि लगार्था चली गई है। रैगनार तुरंत लगार्था के पीछे जाता है और उससे पूछता है कि तुम क्यों मुझे छोड़ के जा रही हो, जिसके बाद लगार्था रैगनार को एक्सप्लेन करती है कि तुमने मुझे कितना ज़्यादा ह्यूमिलिएट किया है, आखिर मैं तुम्हारे साथ कैसे रह लूँ। इसके बाद बियॉन्ड भी वहां आ जाता है जिसने अपना माइंड चेंज कर लिया होता है, जो कि अब लगार्था के साथ जा रहा है। इसके बाद लगार्था और बियॉन्ड वहां से चले जाते हैं। रैगनार अपने परिवार को टूटता हुआ देख बहुत ही दुखी हो रहा होता है, पर वो जानता है कि ये सब सिर्फ उसी के फैसलों की वजह से हो रहा है। रैगनार एशलॉक के पास आता है और इसी के साथ episode one of season second of Vikings खत्म हो जाता है। सो गाइस बस यही था वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर देना, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। मैं मिलूंगा तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।